कहानी की शुरुवात में हम कुछ लोगों को देखते हैं जो की एक खदान में काम कर रहे थे तबी अचानक वहाँ पर एक धमाका होता है और Oliver नाम का एक आदमी जो की उस खदान में काम करता था वो उनकी मदद के लिए भागता है और लोगों को बाहर निकालता है पर उनमें से टैडी नाम के एक आदमी की मौत हो जाती है और उसकी डैड बोडी को घर पहुचाए जाता है जहां पर उसकी वाइफ ये देखकर बहुत रोती है तबी सीन यहां से शिफ्ट होता है और हम एक पार्टी में कोनी नाम की एक खुबसूरत लड़की को देखते हैं तबी उसके पास एक आदमी आता है जिसका नम क्लिफ़र्ड था और वो बहुत अमीर था अब कुछ दर बाते करने के बाद वो एक दूसरे से इंप्रेस हो जाते हैं और साथ में डांस करने लगते हैं लेकिन कोनी के दोस्त डंकन को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता क्योंकि अब उन दोनों की ये मुलाकत प्यार में बदल चुकी थी जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं शादी करते वक्त ये दोनों कसम खाते हैं कि ये दोनों एक दूसरे से हमेशा वफादार रहेंगे और कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोडेंगे अब उन दोनों की marriage life बहुत ही अच्छी चल रही थी पर अगले ही दिन Clifford को सेना में जाना पड़ता है क्योंकि वो एक soldier था लेकिन जंग के दोरन Clifford घायल हो जाता है और उसे वापस घर भेज दिया जाता है हम देखते हैं कि आज Clifford घर आ रहा था और सभी बहुत ज़दा खुश थे और उसका welcome करने के लिए घर के बाहर खड़े हुए थे Clifford को देखकर कोनी बहुत ज़दा खुश होती है पर तब हम देखते हैं कि उस जंग में घायल होने के बाद Clifford के पेट के नीचे का हिस्सा पुरा पैरलाइज हो चुका था अब Clifford अपनी हालत से लाचार था और वो सबको थेंक्यू बोलकर अंदर आ जाता है वहीं कोनी Clifford को देखकर खुश तो थी पर वो अंदर यंदर बहुत ज़्यादा दुखी थी उनकी खुशों से बरी जिंदेगी में कभी ऐसा मोड भी आएगा ये उसने कभी सोचा नहीं था इसी बात से दुखी होकर Clifford खुट को मारने की कोशिश भी गरता है पर कोनी उसे रोक लेती है वो उसे विश्वास दिलाती है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगी अब इसके दूसी तरफ हम Oliver को देखते हैं जो कि अपनी मंगेतर को लैटर लिख रहा होता है कि इस बार वो किसी ख़दान में काम नहीं कर रहा बलकि इस बार वो जंग में है फिर कुस दिनों बाद जब Oliver चुट्टी लेकर घर पर आता है तो वहाँ पर वो अपनी मंगेतर को किसी दूसरे आदमी के साथ देख लेता है और उससे बिना मिले ही वहाँ से चला जाता है फिर कुस दिनों बाद Oliver काम मांगने के लिए Clifford के बास जाता है इसके बाद जब Clifford उससे बात कर रहा था तब उससे बता चलता है कि Oliver भी उसी जंग में उसके अंडर काम कर रहा था Clifford इससे काफी इंप्रेस हो जाता है और Oliver को उसके पक्षियों का ख्याल रखने का काम दे देता है अपाही जोनी की वज़े से Clifford अपने लिए एक गाड़ी खरीता है और जब वो उसमें बैटकर गूमता है तो उसे लगता है कि मानों उसके पैर वापस आ गए हूँ फिर एक दिन वो कोनी के साथ Oliver के पास जाता है जो की जंगल में बने एक cottage में रहता था और पक्षियों की देख भाल करता था वहाँ पर पहली बार कोनी Oliver को देखती है जिसे देखते ही वो उससे प्यार कर बैठती है फिर वहाँ से वापस आते वक्त कोनी Oliver को इशारा देती है पर Oliver उसे समझ नहीं पाता अगले दिन एक मेट कोनी के पास आती है और उसे कहती है कि Oliver अपने cottage की चाबी मांग रहा है तो कोनी खुद उसे वो चाबी देने उसके पास चली जाती है फिर जब वो Oliver के पास पहुँचती है तो Oliver उसे ठीक से बात नहीं करता और उसे कहता है कि आपको ये तकलीफ उठाने की कोई जरूरत नहीं है कोनी को भी Oliver के इस behavior पर गुसा आ जाता है और वो गुसे में वहाँ से चली जाती है अगले दिन Oliver कोनी को एक letter लिखता है जिसमें वो अपने बरताव के लिए उसे माफी मांगता है इसके बाद कोनी फिर से उससे मिलने उसके cottage में जाती है जहां पर Oliver अपनी shirt उतार कर काम कर रहा था फिर जब कोनी उसके बदन को देखती है तो उसके भी तन बदन में आग लग जाती है ये देखकर कोनी खुद को control नहीं कर पाती और Oliver के पास जाने लगती है पर तभी Oliver भी उसे देख लेता है और अपनी shirt वापस पहन लेता है क्योंकि वो कोनी की इज़द करता था कोनी को ये जगे बहुत पसंद थी इसलिए वो Oliver को कहती है कि मैं हर रोज यहां पर painting करने आऊंगी पर Oliver उसे कहता है कि मैं ये जगे आपके लिए साफ कर दूँगा और मैं किसी दूसरी जगे चला जाऊंगा कोनी उसे कहती है कि तुमें कहीं भी जाने की ज़रुद नहीं है और तुम उससे इतना भाग क्यों रहे हो यहां पर कोनी Oliver से गुस्सा हो जाती है और वहां से जाने लगती है लेकिन तबी वहां पर बारिश आ जाती है इसलिए वो Oliver के साथ उसके cottage में जली जाती है जहां पर वो दोनों आग जला कर खुद को गरम करने लगते हैं पर तभी Oliver वहां से उट जाता है क्योंकि वो कोनी के इरादे समझ रहा था कोनी उससे पूछती है कि तुम उससे दूर क्यों भाग रहे हो तो Oliver उसे कहता है कि मैं तुमसे दूर नहीं भाग रहा बस मैं डर रहा हूँ क्योंकि अगर क्लिफट को हमारे बारे में पता चल गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी अब Oliver ने कोनी को इग्नोर कर दिया था इसलिए वो वहां से उटकर घर चली जाती है फिर एक दिन कोनी क्लिफट से कहती है कि मुझे बहुत ही अफसोस है कि हमारा कोई बच्चा नहीं है इस पर क्लिफट उसे कहता है कि मैं तो बहुत कोशिश कर रहा हूँ और अपने शरीर को ठीक करने के लिए वो उसके उपर करंट के जटके देता है क्लिफट दर्द से बहुत चिला रहा था और फिर जब आखरी में कोनी से उसका दर्द देखा नहीं जाता तो वो क्लिफट को रोग देती है अब क्लिफट इसकाम में नाकाम रहता है इसलिए वो रोने लगता है अब इसके अगले दिन कोनी जंगल में जाती है पर तब ही उसे Oliver के काम करने की आवाज सुनाई देती है तो वो तुरंत उसके पास चली जाती है जहां पहुँचकर वो छोटे चूजो को देखती है और उने देखकर रूने लगती है उन बच्चो को देखकर उसे अपने बच्चो की याद आती है जो कि शायद वो कभी पैदा नहीं कर पाएगी अब कोनी को रोता देखकर Oliver उसके पास आता है और उसे गले लगा लेता है अब Oliver भी कोनी को पसंद करने लगा था इसलिए वो उसे अपने साथ अपने कोटेज में ले जाता है जहांपर वो दोनों इंटिमेट होते हैं कोनी पूरे दिन Oliver के साथ ही रहती है और फिर जब शाम होने को आती है तो Oliver उसे घर छोड़ने उसके साथ जाता है जाने से पहले कोनी Oliver से पूछती है कि तुमने जो भी किया क्या तुमें उसका कोई पश्तावा है जिस पर Oliver कहता है कि नहीं मैं तुमसे प्यार करने लगाऊं और अब तुम सिरिफ मेरी हो उसी राद बहुत तेज तुफान आता है और बादल गरजने लगते हैं Oliver को कोनी की बहुत याद आ रही थी इसलिए वो बहुत ज़्यादा दारू पी लेता है वहाँ पर कोनी की भी नीद उड़ चुकी थी और वो भी Oliver की यादों में सो नहीं पाती फिर वो खिड़की से Oliver के घर की रोशनी को देखती है और वो खुद को रोक नहीं पाती और दोडते हुए Oliver के पास चली जाती है लेकिन तब हम देखते हैं कि कोनी को जाते हुए उनके घर की एक मेड उसे देख लेती है वहीं Oliver भी वहाँ पर कोनी का इंतजार कर रहा था और वो कोनी को कहता है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम उससे मिलने आओगी इस पर कोनी उसे कहती है कि मैं कभी भी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगी और फिर वो दोनों वहीं पर intimate होते हैं एक दिन Clifford के घर पर एक party होती है जहाँ पर डंकन भी आया होता है फिर Clifford देखता है कि कोनी और डंकन साथ में डांस कर रहे हैं और उसे ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता अगली सुबह Clifford कोनी से कहता है कि तुमारे लिए तुमारे पती से जादा important एक बच्चा पैदा करना है कोनी हमेशा से ही एक बच्चा चाती थी और Clifford को लगता है कि शायद इसलिए कोनी डंकन के करीब जा रही है पर इस बात से कोनी बहुत गुसा हो जाती है जिС पर Clifford उसे कहता है कि उसे इस बात से कोई फर्थ नहीं पड़ता कि तुम किसी से भी अपना बच्चा पैदा करो बस वो बच्चा मेरा हुना चाहिए अब इस बात से गुसा होकर कोनी Oliver के पास चली जाती है और उसके साथ intimate होती है फिर एक दिन कोनी को पता चलता है कि वो pregnant है और वो इस बारे में Clifford को बताती है Clifford ये सुनकर बहुत खुश होता है और वो कोनी से उस आदमी का नाम पूछता है पर कोनी उस आदमी का नाम नहीं बताती एक दिन Clifford Oliver से मिलने उसके पास जाता है और वो कोनी को भी अपने साथ चलने को कहता है अब वो दोनों जाई रहे थे कि तभी Oliver पीछे से आता है और कोनी को पकड़ कर किस करने लगता है अब वो दोनों किस कर रहे थे कि तभी Clifford कोनी को आवाज लगाता है दरसल क्लिफट की गाड़ी किचड में फस गई थी पर तभी महाँ पर Oliver आता है और उसकी गाड़ी को धक्का लगाने लगता है पर इसी दोरान वो खासने लगता है क्योंकि ख़दान में काम करने की वज़े से उसके दोनों लंक्स खराब हो चुके थे फिर कोनी क्लिफट से कहती है कि तुम Oliver को रोग दो नहीं तो वो मर जाएगा लेकिन क्लिफट ऐसा नहीं करता अब फाइनली Oliver उसकी गाड़ी को कीचड से निकाल देता है और खासता हुआ वहाँ से चला जाता है थोड़ी देर बाद कोनी Oliver के पास आती है तो Oliver उसे गुस्से में कहता है कि उसने 12 सालों तक उनकी खदानों में काम किया और अपने लंक्स खराब कर दिये इन इसके बाद भी उसे जंग के लिए France भेज दिया गया वो कहता है कि मेरी लाइफ तुम लोगों जैसी नहीं है इसलिए तुम अपने पती के पास वापस चली जाओ फिर एक दिन कोनी की मेड मिस बॉल्टन ओलिवर के कोटेज में जाती है जहां पर उसे कोनी की डायरी मिलती है और उस डायरी को देखकर वो समझ जाती है कि कोनी की पेट में जो बच्चा है वो ओलिवर का है एक दिन क्लिफर्ड आने वाले बच्चे की खुशी में अपने पर एक पार्टी रखता है पर तभी हमाँ पर मिस बॉल्टन आती है और क्लिफट को कहती है कि कोनी के पेट में जो बच्चा है वो ओलिवर का है फिर जब कोनी क्लिफट से मिलती है तो क्लिफट उससे बहुत नाराज हो जाता है इसके बाद कोनी मिस बॉल्टन के पास आती है और उसे पूछती है कि तुम्हे किसने बताया मिस बोल्टन कहती है कि मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है अब कोनी को लगता है कि शायद मिस बोल्टन को ओलिवर ने बताया होगा पर मिस बोल्टन उसे कहती है कि उसने मुझे कुछ नहीं बताया अब इस बात से कोणी रोने लगती है और उसे कहती है कि वो Oliver से बहुत प्यार करती है फिर मिस बोलटन उसके पास आती है और उससे माफी मांगते हुए कहती है कि जल्दी से Oliver के पास जाओ वरना तुमारा पती उसे मार देगा अब ये सुनकर कोनी भागते हुए Oliver के आउट हाउस में जाती है और देखती है कि वहाँ पर कोई नहीं होता ये देखकर कोनी रोने लग जाती है पर तभी वहाँ पर Oliver आ जाता है और उसे देखकर कोनी उसे गले लगा लेती है इसके बाद हम देखते हैं कि कोनी क्लिफट के घर पर आती है जहांपर वो उससे डिवोस मांगती है पर क्लिफट उसे मना कर देता है और ओलिवर को बुलाने के लिए कहता है पर फिर जब ओलिवर वहाँ पर आता है तो वो दोनों आपस में बहुत बहस करते हैं और फाइनली कोनी और उलिवर क्लिफट के घर को छोड़ कर चले जाते हैं फिर उनके जाते वक्त क्लिफट वहाँ पर आता है और वो कोनी को तलाग देने के लिए मान जाता है दोस्तो ये फिल्म किसी भी तरह से कोनी के ये काम को justify नहीं करती कोनी ने क्लिफट के साथ जो भी किया वो सही नहीं था यहाँ पर डारेक्टर आपके लिए open ending छोड़ देता है जहाँ पर आपको खुट decide करना है कि कौन सही है और कौन गलत और दोस्तो इसी के साथी ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है